haryana police की महिला कर्मचारी से किराए को लेकर हुए विवाद के बाद राजस्थान रोडवेज की 90 बसों के चालान के जवाब में राजस्थान पुलिस ने भी Haryana Roadways की सत्तासी बसों के चालान काट दिए। नारनौल डिपो की चार और दादरी की एक बस समेत कुल छह बसों को जब्त कर लिया गया। चालान की इस कार्रवाई के बाद उच्चाधिकारियों के दखल के कारण सोमवार को Haryana Roadways की बसों के चालान नहीं किए गए। जब इन बसों के चालान भरने की प्रक्रिया शुरू हुई तो अधिकारियों के होश उड़ गए। Rajasthan police ने प्रत्येक रोडवेज बस पर औसतन सात हजार रुपए का जुर्माना लगाया। चालान काटने की वजह से Rajasthan में डिपो में शामिल अनुबंधित बसों के चालकों ने सोमवार सुबह जयपुर और अन्य रूटों पर जाने से मना कर दिया। अधिकारियों ने चालकों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन चालकों ने नहीं माना। इस स्थिति में रोडवेज ने अपनी बसों को रूट पर भेजा। हालांकि चालान काटने की कार्रवाई दिन भर नहीं होने के बाद अनुबंधित चालक बाद में गए। इस विवाद की शुरुआत गुड़गांव से धारूहेड़ा आ रही महिला पुलिस कर्मचारी द्वारा Rajasthan Roadways के परिचालक को किराया देने से इनकार करने के बाद हुई थी। इस पर दोनों के बीच बहस भी हुई, जिसके बाद परिचालक ने घटनाक्रम का वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। इसके बाद गुरुग्राम और धारूहेड़ा में पुलिस ने Rajasthan की बसों के चालान काटने की कार्रवाई शुरू कर दी। Rajasthan police ने भी जयपुर, कोटपूतली, बाहरोड और काठूवास टोल प्लाजा पर चालान काटने की प्रक्रिया शुरू की। नारनौल डिपो की सर्वाधिक पंद्रह और दादरी डिपो की पांच बसों के चालान किए गए। डिपो की तरफ से जयपुर रूट पर पंद्रह से अधिक बसों के साथ कोटा, चंडीगढ़, जयपुर और Rajasthan के अन्य रूटों पर संचालन किया जाता है। Rajasthan police ने रविवार को कार्रवाई करते हुए कोटपूतली में तीन बसों के चालान काटे, जबकि जयपुर में नौ बसों के चालान किए गए। इतना ही नहीं, डिपो की चार बसों को जयपुर में जब्त कर लिया गया। काठूवास टोल प्लाजा पर रेवाड़ी के साथ दिल्ली जाने वाली तीन बसों के चालान भी किए गए। लोकल रूटों पर चालान काटने के कारण रोडवेज प्रबंधन की मुश्किलें बढ़ गई हैं। नारनौल डिपो के चीफ इंस्पेक्टर ब्रह्म प्रकाश ने बताया कि Rajasthan police ने डिपो की पंद्रह बसों के चालान के साथ चार बसों को जब्त करने की कार्रवाई की है। जब्त बसों को छुड़ाने की प्रक्रिया चल रही है, लेकिन उन पर काफी अधिक जुर्माना लगाया गया है। जब्त बसों के चालान भरकर उन्हें डिपो में लाया जा रहा है। वहीं दोपहर के बाद अनुबंधित बसों के चालक भी गए थे।